आज मैं आपको एक ऐसे आरिवेदिक पौधे के बारे में बताने वाला हूँ जो आपको कई सारी बीमारियों से बचा सकता है इस पौधे के बीज, पत्ते, फूल और जड़ यानि कि इस पौधे का हर चीज का इस्तमाल अलग-अलग बीमारियों में किया जाता है और इस पौधे का नाम है अपराजिता जिसे आप शंक पुस्पी, बटरफ्लाई पी जैसे कई नामों से जानते हैं ये पौधा विटामिन A, विटामिन C, विटामिन E सहीत एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर है जो हमारी फिजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ के लिए भी फायदेमंद होता है आपने अपने घरों के आज पास बाग बगीचे में अपराजिता का फूल देखा होगा लेकिन 99% लोगों को अपराजिता के इस पौधे और फूल के आरिविदिक फायदों के बारे में नहीं पता इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर अपराजिता के इस पूरे पौधे को होम रेमेडी में कैसे आप इस्तमाल कर सकते हैं यानि कैसे इस पौधे की फूल पत्ते जड़का इस्तमाल अलग-अलग बिमारियों में कर सकते हैं ताकि आप अपने शरीर को खमेशा हेल्दी रख सके आप चाहें तो अपराजिता को घर पर भी लगा सकते हैं अगर आपके घर पर छट है तो आप वहाँ पर इस पौधे को जरू लगाए बहुत ही फादे मन्द है दोस्तों आईए के करके जानते हैं इसके आयर्विदीक फादे और इसके प्रियुक के बारे में सबसे पहला फादा है अर्थरैटिस और गठिया वालों के लिए आजकल बहुत ज्यादा कॉमन हो गया है जी हाँ लोगों के हड्डियों में दर्ध होता है ज्वाइंट में पेन होता है तो अगर आपको भी गठिया की समस्या है तो गठिया में अपराजिता के पौधे का जो पत्ते हैं पत्ते को ले लीजे साफ करके इसका लेब बनाईए और जिस भी ज्वाइंट में दर्ध है कुछ जगह आप इस पत्नों के लेप को अच्छे से लगा लीजे और इसके बाद इसको सुखने देना है आप देखेंगे किस से आपके ज्वाइंट पेन में आराम मिलने लग जाएगा इसके लावा अपराजिता पौधे की आप जड़ को निकाल लीजे और इस जड़ को सु काडियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए और सासाथ में शुगर पेशेंट के लिए बहुत ही फादेमत होता है इसके लिए क्या करना है अब प्राजिता का नीला फुल आपको तोड़ लेना है एक कप चाय के लिए चार फूलों की जड़त पड़ेगी डेर से दो कप पानी ले देजिए इसमें चार फूलों को डाल दीजे और स्वाद अनुसार अद्रक काली मेश तूलसी या फिर इलाइची आप मिला सकते हैं और आपको तब तक चाय को बालना है जब तक पानी का कलर चेंज नहों जाए जिहां आप उबालेंगे तो देखेंगे कि जो फूलों का न पास कर सकते हैं ऐसा आपको रोजाना दिन में एक से दो बार लेना है आपको बहुत जब बरदस्ट फादे मिलेगा शूगर कंट्रूल में रहेगा हाट की मिमारी उसमें फादे मिलेगा ब्लॉकेज यह दूर करेगा कॉलेश टॉर को मैंटिन करेगा बीपी को नॉर्मल कर इसके लावा आजकल हमारे खराब लाइस्ट्राल के वजह से पेट से जुड़ी प्रॉलम बहुत ही ज्यादा कॉमन हो गई है लोगों के पेट में गैस रहती है ज्वाइंडिस हो जाता है और पेट में पानी भरने की समस्या भी हो जाती है अगर आपको ऐसी कोई भी दालकर खलकी आँच में भून लेना है और भूनने के बाद बीजों अपको मिक्स्टी गरांडर में डालकर इसका Crunya मिल जाएंगे आप वहां को आप देखेंगे आपको बहुत ज्यादा आराम मिलने लगे का Drug lingu ज्वाइन इसकी प्रॉलम पूरी तरह से दूर हो जाएगी। इसके लावा आपको इंडाइशन पेट में जलन की प्रॉलम है तो भी आप इसकी जड़ का फायदा उठा सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है। अब प्राजिदा की जड़ निकालने ली है। जड़ निकालने के बाद इस जड़ को सुखा लेना है और फिर इसे मिक्सी ग्राइंडर में डालकर पीच लेना है। अगर आपको दूद डाजिस्ट नहीं होता है या फिर दूद से ऐलर्जी है तो फिर आप दूद की जड़ घी का इस्तामाल कर लेजे। घी भी नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आप डॉक्टर से सलाह लें कि कैसे आपको इस प्रॉलम से सॉलिशन मिल सकता है। इसके लावा आपने देखा होगा कि कई लोगों के कान में भी दर्द होता है। और कई चीजें ट्राय करने के बाद भी कान दर्द से आराम नहीं मिल पाता। प्रॉक कीसे करना है। अप राजिता के हरे पत्तों को तोड़ लेना है, तोड़कर इसका लेप बना लेना है, पीर्श कर लेपको हलकसा गुंगुना कर लेना है। आप तवे में डाल कर इसे थोड़ा गरम कर लीजे, उतना ही गरम कीजेगा जिससे कि आपकी जो स्कीन है वो जले नहीं, आप खलके गुनगुने पेश्ट को अपने कान के चारो तरफ लेप की तरह लगा लेना है, और ऐसे ही उसे सुखने देना है, ऐसा करने से आप देखें चिंदेना है, इसे साथ आपको अपराजिता की जड़ निकालेनी है, जड़ और बीज के साथ इस फहली को पानी में मिलraf अच्छे से पीस लेना है, पानी जादा नहीं डालना है, उतना ही डालना है जिससे की इसका अच्छा सा लेप बन सकें, फिर लेप को निच और कर उस जिन भी कम कर सकते हो जी हाँ, अपराजिता के फोलों की चाय भी बनती है जो वेट लॉस में हमारी मदद करती है, बालों को बढ़ाने, जड़ों को मझबूत करने, इसके लाब़ा चेहरे में गलो लाने में हमारी काफी ज्यादा मदद करती है आपके शेरीर में कोई विमारी ना भी हो न तो इस अपराजिता के नीले फोलों की चाय बना कर पीज़े बहुत ही जबदसते दोस्तों यकीन मानिए लगतार 7-8 दिनों तक इसकी चाय बना कर पीएंगे न आपको खुद में फर्क महसूस होगा आपकी उम्र बढ़ जाएगी चेहरे का ग्लोग बढ़ जाएगा जढ़ते वे बाल रुख जाएगे इसके लावा आप हेल्दी रहोगे यंग दीखोगे एनर्जेटिक रहोगे और अगर मोटापा बढ़ा हुआ है तो एक्षटा फैट भी धीरे-धीरे कम होता जाएगा यह है अपराजीता के बहतरी इन्फादे आपके वीडियो जानकारी कैसे लिएगा आप हमें मताएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ परिवार के सदस्वें के साथ जोरो शेयर किजेगा तो अगले वीडियो में जाहिंद